इकतालीस मजदूरों को सुरक्षित बार निकालने में जिन योद्धाओं ने सबसे एहम भूमी का निभाई वो है रैट माइनर्स जो इस वक्त हमारे साथ यहां पर मौझूद हैं इन्हें सबसे बड़ा श्रे दिया जा रहा है क्योंकि बड़ी बड़ी मशीने फेल हो जाने के बाद हाथों से इन्होंने खुदाई की है और इन्होंने 41 जिंद्गियां बचाई है आप उन्ही में से थे जिन्होंने खुदाई की क्या नाम है आपका नासिर आप खुदाई क करके उन मजदूरों तक पहुंचे थे कितनी बड़ी वहाँ जगे थी खुदाई करने के लिए जो आप खुदाई कर पा रहे थे और एक घंटे में कितनी खुदाई आप आगे कर पा रहे थे और ये सबसे एहम बाद भी है इसमें आप खास तोर पर एक्सपर्टीज रखते हैं आपके एक माहिर हैं इस काम में जिस तरह से बड़ी-बड़ी मशीने फेल हो गई और उसके बाद इस तरह के युद्धा को जब याद किया जाता है कैसा महसूस हो अबी किया था मेरी साधी हो चुकी है मेरी बाइक ने भी होला कि हुआ उतने फटे पर रहे हैं तुम जाके क्या करोगे तो मैंने उनसे कहा पापा से भी कहा मैं लिखा सकता हूँ ने अगर आप इजाज़त दें जब ये जजबा आपका था मैंने कि मुझे मेरे लीडर ने परिवार के सदस्यों ने छोटे बच्चे ने भी अपने पिता का धांडस बदाया कि आप एक ऐसे मिशन पर हो जो नेक काम है बुलकुल बुलकुल सर्थ बहुत ज़्याद है वसला बजाई कि घरवालों ने भी लिका लगया हो लेकिन जब ये खुदाई आपने शुरू क आप खुद वो मशीन चला रहे थे उन तक पहुँच रहे थे क्या दिल में था क्या कभी ये मिशन नाकाम होगा या फिर मैं अब ये जीत हासिल करके लटूँगा उनके पास जो इस्टॉक था खाने का पानी डैफ रूट बगयरा वो सारी चीज सफिशेंट थी लेकिन अब जो दर्शक हैं वो ये भी जानना चाहते हैं कि जब सभी किस धड़कने रुकी हुई थी आप मेहनत कर रहे थे बिना खाए पिये भूके प्यासे आखरी हतोड़ आखरी मशिन किसने चलाई जिसने वो होल तयार कर दिया और वो पहुँच गए यह मैंने चलाई यह जाबाज आप ही हैं सबसे पहली मैंने और यह मुनू आप आपका क्या नाम है मेरा नाम मौनू है आप भी खुदाई में शामिल थे जी तो उन मजदूरों तक पहुँच पहुचने से लेकर भाईयों को रेस्क्यू करने तो कैसे काम शुरू किया मैं मैं पूछू कम और आप बताओ ज्यादा तो ज्यादा अच्छा लगेगा सुनने वालों करा जिसमें सरिया वगयरा थे हमने उसको कटवाया वेल्डर लोग उसे फिर हम उसमें अंदर गए हमन के गए है मंदर फिर उन्होंने उसको सरिया को काटा फिर हमने आगे पाइप सरकाया यह बताइए कि मशीन तो सीधे सीधे काम करती है लेकिन जब आपने काटा तो आपने दाएं बाएं कुछ रास्ता और बनाने की कोशिश की वैसा कुछ किया आपने गए हमने का काम किया है लोग कलपना करते हैं इतनी सी जगे में खुदाई करेंगे तो दम खुटने लगेगा कैसा महसूस करते थे आप कि वो हमारे अपने हैं वो कोई गैर नहीं हैं उनकी जिन्दगी अब हमारे हवाले है और आर्मी के जवानों की भी तैनाती थी NDRF, SDRF की जवान तो आप लोगों ने खुदाई शुरू की कितने मीटर की टोटल खुदाई आप लोगों के हाथों से हुई है अठारा मीटर आप लोगों ने खुदाई और इसके लिए आपने कुल वक्त कितना लिया 26 गंटे, काम क्या बीच में सो गए थे, रेस्ट करना पड़ा, कुछ ऐसा जो आम लोगों को मौका मिलता है दिन में काम करो, रात को सो जाओ 20 गंटे, नौन स्टॉप, भूके, प्यासे आप काम करते रहे? लेकिन जब वो आखरी हतोड़ा चलने वाला था, उससे पहले धड़कने तो आपकी भी बढ़ी होगी कि आखर कब मैं अपने मजदूर भाईयों तक पहुच जाओ, मेरे आखरी हतोड़े से छेद हो जाए और उनको गले लगा लूँ, क्या सीन हुआ था, जब आखरी हतोड़ा चला वो बताईए अब कुछ है नहीं है, प्रूप नहीं है बिल्कुल, वो तो आपकी जुबान से ही सामने आ सकता है प्रूप नहीं है कि इतनी जगा थी कि सिर्फ मेरा हैड लिख ला था, मैंने उतने ही मैंसे अंदर चला गया, मेरे पीछे ये भी ऐसे ही उतनी हमने जगा उसके बाद ही किया है, पहले उनसे मिलने के बाद, यानि आपने सीधे थोड़ी सी जगे से अभीतर चलांग लगा जैसे ही वो लोग आप से मिले, आप उनसे मिले, क्या माहूल था, क्या रियक्शन था? बात क्या हुई, कुछ अलफाज जो जुबान पर आप आया हैं, उनके और आपके? आए थे, अलफाज भी आए थे, उस टेम पर उनकी भी आँखे थोड़ी नम थी, थोड़ी बहुत हमारी भी हो गई थी उनने देखने के बाद, क्योंकि सत्रा दिन होते हैं, बिना सूरज देखे हुए, उन्होंने कैसे काटे हैं, ये वो जानते हैं, और उनका दिल जानता बागी खाने को सब कुछ पहुच रहा हो, लेकिन ये नाजुगड़ी थी, आखें अगर नम थी, तो ये हकिकत थी, इस दिल की धड़कन जिस तरीके से एक एक करके इंतजार कर रही थी, कि मैं अपने भाईयों तक कहुचू, ये इन्होंने कर दिखाया, आप भी आदमी खेंचने वाले, तो दो-दो लोगों ने मिलकर के पहले खुदाई की, कुल मिलाकर चार लोग थे, जिन्होंने की अपने हत्रोडी गैती भावड़ा चलाया, और बाकी की लोग खेंचने में लगे हो थी, नौन स्टॉप ये काम होता है, आपकी मुख्यमंत्री से भ धामी ने, यहाँ पर केंद्री मंत्री वीके सिंग भी थे, उन्होंने भी पीट थपती बैए, क्या था हुँ? आप पर भरोसा किया गया देश विदेश के बड़े-बड़े वैग्यानिक आये एक्सपर्ट्स आये मशीन आये लेकिन आप पर भरोसा किया गया लगता है आपको कि एक बड़ा पुरसकार है ये उससे कुछ कम नहीं सबसे बड़ा हमारी लाइब का बहुत बड़ा नहीं हमारी लाइब का सबसे बड़ा है हमने अभी तलग इतना बड़ा कोई काम नहीं किया है ये जजबा है ये जजबा इनका है ये कहते हैं कि ये जिन्दगी का सबसे बड़ा काम उन्होंने कर दिखाया है और ये सारे लोग इन्हों ने ये वो कारणामा कर दिखाया, कहा कि आखें नम थी, लेकिन आखों में जो आंसु थे, वो खुशी के रहे होंगे। ये आपकी हिम्मत की वज़े से हुआ। ये वो लोग हैं जो कहते हैं कि ये तो उनके लिए कभी न भूलने वाला लमहा था, लेकिन इनका काम दुनिया के लिए कभी न भूलाया जाने वाला था।